नमस्कार में हुँ मनीज जैस्वादर इस वक्त मौजूद हूँ सर्गूजा में मेरे साथ यहाँ पर इस वक्त तीचर एसोसियेशन चत्रिजगण के प्रांती पतादिकारी मौजूद है सर्गूजा निवासी है इनसे कुछ विश्यों को लेकर आज चर्चा करते हैं नमस्कार आपका नाम मैं रंजय सिंग प्रदेश महामंत्री चतिचर एसोसियेशन चत्रिजगण के पतादिकारी मौजूद है पदोनती को लेकर तमाम तरह की संकाए और विबाद जारी है प्रदेश के कुछ संभागों में पदोनती की सूची जारी हो चुकी है लेकिन सरगुजा अभी अच्छुता है तो उपाध्या जी पहले आप बताएंगे कि जो पदोनती की प्रक्रिया है यहां पर देखे एक बड़ा ही उत्सा था जब सासन ने एक ऐसा निर्देश जारी किया था कि लबी संभाग के सिक्छों की पदोनती की जाएगी और एक तरह से समझ जीए कि एक एतिहासिक फैसला था लबी संभर के लिए लेकिन मैं मानता हूँ कि आज की तारिक में बस्तर संभाग में एलबी संभर के सिक्छों की पदोनती हो चुकी है दुल्ग संभाग में पदोनती हो चुकी है राजे सासन ने एक सिडिूल जारी किया था कि इस सिडिूल के अनुसार सिक्छों की पदोनती करना है कहने कहीं हमारे सर्वुजा संभाग में जो संजुत सिक्षा कारयाल है इनकी या तो लापरवाही कहिए या इनका जो भी हिला हवाली कहिए उससे हम लोग पीछे हटे और उस सिड्यूल के अनुसार हम नहीं चल पाए और आज भी हमारे पुरे सर्वुजा संभाग के लवी सं प्रफन में चल रहा है उस पीशे पर बात में बात करेंगे रंजय जी पदोनती को लेकर जो कयास लगाए जारा थे कि लोगों को फायदा मिलेगा तुछ तबादले वगर हो जाएंगे कोई कहीं से जाएगा कहा जा रहा है कि जो नियम बताया जा रहे हैं कि ब्लाक से ब्लाक को प्रात्मिकता दी जाएगी उसके ब्लाक में ना हो तो दूसरे ब्लाक में प्रात्मिकता दी जाएगी फेनों जीले में जाएगी तो पदों को अगर अपन जैसे देखे ससरे निगा डाले और बस्तर की सूची पर गौर करते हैं तो अधिकांस तबादले दूसरे जीलों से दंते वाड़ा वगरत जहां पर भी है बस्तर में हो जोगे तो क्या इसका सायक्षिकों को लाब मिलेगा देखिए वास्तम में पदवनत्ती में हमारे सिक्षक साथियों को काउंसलिंग के माधिम से पदे स्थापना की जानी चाहिए थी हमारा चाथिसगर टीचर से सिजन क सुरूस से इस्टेंट रहा है हम लोग लगबख सभी संभाक के जो वरिष्ट अदिकारी हैं संचालक उनके मून icons की गया सभी हमारे सिस्चछ सातियों का कांसलिंग के माधिम से पदे स्थापना कराते हमारे महिला शिख्षक साथी हैं उन साथियों को हागया लाब र विद्व थार उत्व leader लेकिन सिक्षक के लिए उप्युक्त होगा की नहीं होगा उसको नहीं जान सकते हैं यहां पर सासन को कांसलिंग करा के टीचरों की मंसा लेनी प्रभावित हो सकते हैं क्योंकि जीले के बाहर दूसरे जीले में जाकर अपनी विवस्था बनाना स्कूल आना जाना वह बहुत महेंगा पड़ सकता है एक बात और बताएंगे विशिकेश जी कि जो पदुनती की प्रकरिया आप तो डिले हो चुकी है वोट में मामला भी जा चुका है लेकिन यदि अभी ये प्रकरिया चलते रहती तो आम सायक सिक चुको जो हम वगर बन रहे उनको लाब मिलता निश्चीत रूप से लाब मिलता और मैं जो मेरी जानकारी में है कि कम से कम हमारे 5000 से 5000 से जादा सिक्षकता तो या तो प्राइमरी के हम बनते या ओधिती बनते या ओधिल के चम बनते लेकिन अब मुझे नहीं लगता है इस मुद्धे पर तक्षेव किया है रोक लगाई है इसका पूरा का पूरा खामिया जा हमारे अल्बिस समबर के सिक्षक साथियों को भूगतना पड़ेगा चूंकि आप सबको मालूम है कि बस्तर संभा की पदोनती हो चुकी है दुर्ग संभा की पदोनती हो चुकी है वह प्रिंस्पल की बात होती है वहां वरिष्टता सुची बनेगी तो हमारे सर्गुजा संभाग के जो सिक्षक है वो बाकी संभागों से इन दो संभागों से जूनियर माने जाएंगे इसका सिधा सिधा असर हमारे सर्गुजा संभाग के साथियों के पूरे सेवा काल पे पड़ेगा और इसके लिए अब जिम्यदारी की बात अगर हम कहें तो नेशी तुरुप से जो पदोनती के लिए सक्षा माधिकारी थे कहीं ने कहीं उनकी लापरवाही और मैं आपको बेक्तिका तुरुप से बता दू कि कई बार हमने निवेदन किया था कि सर बाकी जगह पे पदोनती क प्रक्रिया आप लोगों ने क्या पन्वगरे भी दिए तो कई बार हमें कहा गया कि नहीं अभी हमारे पास कोई इसी आदेश निर्देश नहीं आया है और यहां पर दस या पंदरा दिन बाद में पदोनती की प्रक्रिया सुरू की गई दूर्ग और बस्तर के सापेक्ष म और उसी का कारण हुआ है कि आज भी हमारे साथी पदोनती पूर्ण होने और मतलब एक खुसी जो होती है ना कि नहीं हमारे हम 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 एचेम बन गए या हम यूडिटी हो गए उसके लिए अभी भी वह इंतजार कर रहे है कहते हैं कि इस पदोनती की प्रक्रिया ने वन टैम रिलेक्सेशन जो तीन साल को तीन साल किया गया है उससे पुरानी सेवा की अब जो गढ़ना है वो सुन हो जारी है न्यूकती संबीलियन के बास से हो रही है इसी विशह पर आप से एक जानना था कि लाब होगा कि नुक्सान होगा इससे वास्तों में वन टैम रिलेक्सेश पूर की सिवा है मैं भी दोहजार पांच से पदस्त हूं 98 से हमारे वहुँतस सीषा सांती पदस्त्त हैं तो एसले में फीलेक्सेशन के मादम सो जो लाब मिलना चाहिए वह फीला हमारे स्षा सांति को नहीं मिल रहा तो दोहरा घात हम लोगों पर रहा है वास्तों में शास गुजा की तासीर रही है कि यहां के मौसम का मिजाद बहुत ठंडा है मेन पार्ट यहां नस्दीक है वैसी एक और तासीर है कि यहां का खून काफी गर्म होता है सिख्षक आंदोलन में यहां के लोग बढ़ चड़ कर हिस्सा लेते हैं अब यहां ली में भी ला रहा है पुर है पुरानी सेवा की गर्णा को लेके करमुनत बितन मान को लेके तो सरगुजा कहां पर खड़ा है वास्तों में पुरानी सेवा को गर्णा को लेकर के विरहत मंच बनाने की चर्चा हमारे सिख्षक संग्ठनों में चल रही है चुकि बहुत से हमारे सिख्षक सांथी सेवा मादपूर जानकारी है और यह तो छर्चा आम है कि चुनावी साल में संगठन अपनी सक्ति दिखाते ही है और इनकी पुरानी मांग है तो देखते हैं कि इनकी मांगे कब तक पूरी होती है जी आप कुछ कहना चाह रहे हैं करमोननती की मांग in गोषणा पत्र में अगर्णी पिंस्टन बहाली की मांग से खोषणा पत्र सा क्लिंज 2000 साल और हमारी देखी एक आधत रह नहीं कभी कहीं अलग से नहीं मांगा है को अब कि मांग हमारा हम अपने बादे को क्वारदे को पूरा करिए। आप उसको लागू कीजे, अगर आप लागू नहीं करते हैं, या अपने खुषणा से, अपने संकल्प से, अपने बचन से, अपने गंगाजल से अगर पीशे हटते हैं, तो कहीं ने कहीं हम आपको मजबूर करेंगे कि नहीं, आपने जो संकल्प लिया है, उसको अपना पू जल याद दिला रहे हैं, आने वाले सालों में सरकार के लिए ये कठिन नर्णे भी हो सकता है, आंदुलन का आगास, आंदुलन की पिष्ट भूमी तैयार हो रही है, सरगुजा से में मनीज जैसवाल साथी पत्रकाश चंद प्रकाश सहू के साथ एक रिपोर्ट है, साथ में टीचर एसोसेशन के दो महत्पूर पता दिकारी, यह खबर अगर आपको अच्छी लगे, लाइक करे और कमेंड करे और शेयर जरूर करे, ताकि आपके विचार हमको इस खबर के माध्यम से मिलते रहें, धन्यवाद